हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope all is well. तो देखिए, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे Aviation की। Aviation क्या होता है और Aviation में क्या कोर्स है, क्या डिग्री है और किस तरह 12th के बाद आप Aviation में अपना करियर बना सकते हैं। तो Aviation को अगर हिंदी में मैं बताऊँ तो विमान परिचालन। इसकी परिभाषा ये है कि हवाई जहाज का पूरा संचालन, परिचालन और किस तरह रखरखाव, मेंटेनेंस, इन सब के लिए क्या कोर्स होते हैं, क्या डिग्री होती है और किस तरह आप 12th के बाद इसमें अपना एक अच्छा फ्यूचर बना सकते हैं। ठीक है, Aviation अगर आप लोगों को पता है पूरी तरह क्या कोर्स होते हैं, किस तरह हम इसमें जा सकते हैं और कौन सा कोर्स करना चाहिए, तो आप ये वीडियो स्किप कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि Aviation में आप किस तरह अच्छी उड़ान भर लें, अपना फ्यूचर किस तरह ब्राइट कर लें, तो देखिए आज हम आपको बता रहे हैं Aviation course after 12th। अगर आप बीएससी करना चाहते हैं 3 साल की Aviation में, तो 3 साल का बीएससी का Aviation कोर्स होता है। ठीक है, और इस कोर्स को करने के बाद आप एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर की पोस्ट पा सकते हैं, पायलट की पोस्ट पा सकते हैं, प्रोडक्शन एंड मेंटेनेंस मैनेजर की पोस्ट पा सकते हैं। और ये सैलरी जो डिपेंड करती है प्रोफाइल पर डिपेंड करती है। अब मिनिमम सैलरी इन लोगों की अगर आप इंडिया में जॉब करेंगे तो 5 से 10 लाख का पैकेज हो सकता है। उसी तरह अगर आप बाहर करेंगे तो यही पैकेज करोड़ों और लाखों में जाता है। ठीक है, तो ये अंडर ग्रेजुएट डिग्री होती है और 3 साल का ड्यूरेशन होता है इसमें। ठीक है, तो ये हेलीकॉप्टर, एयरप्लेन, इन सब में डील करती है। उसके बाद अगर आप बीटेक करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके नाम के आगे इंजीनियर लगे, तो आप एरोस्पेस इंजीनियरिंग कर सकते हैं। एरोस्पेस इंजीनियरिंग करने के लिए भी हमारे देश में काफ़ी संस्थान हैं। अगर आपका बजट अच्छा है तो आप रशिया से भी एरोस्पेस इंजीनियरिंग कर सकते हैं। ठीक है, अब aeronautical engineering and astronautical engineering, ठीक है, इसका पार्ट होता है एरोस्पेस इंजीनियरिंग। ठीक है, अब एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग जो है वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में काफ़ी कवर की गई है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक्स जो है वो एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग का जो पार्ट है वो एवियोनिक्स में इंजीनियरिंग में कवर की गई है। तो जब आप एरो, एस्ट्रोनॉटिकल इंजीनियरिंग या एरोनॉटिकल इंजीनियर में जाएँगे तो आप इन सब के बारे में जानेंगे। तो ये 4 साल का होता है। ठीक है, और इसके लिए आपके पास मिनिमम 12th पास होना चाहिए आपका और 60% होने चाहिए। अगर आप S C S T candidate हैं तो आपको 55% लाने पड़ेंगे। ठीक है, और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होता है, बायो वाले नहीं लिए जाते। अब थर्ड वन आता है, अगर आपका बजट सही नहीं है, आप चाहते हैं कि हम 4 साल या 3 साल नहीं बर्बाद करना चाहते हैं, तो आप इंटर के बाद सीधे 6 महीने या 1 साल के कोर्स होते हैं डिप्लोमा इन Aviation. ठीक है, अब इसके लिए भी 10+2 के बाद आप कर सकते हैं, ये 6 महीने और 1 साल के होते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको कॉलेज के बारे में कितनी फीस लगती है, कौन से कोर्स में, कौन सी डिग्री में, किस तरह मतलब कौन सा कॉलेज सही रहेगा, कहाँ का कैंपस सिलेक्शन अच्छा है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाले पार्ट टू में मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह जॉब और करियर से रिगार्डिंग खबर के साथ। जय हिंद, जय भारत।